जी हाँ दोस्तों जैसा कि आप सब भी जानते हैं कि IPL 2023 का 31 महा मुकाबला मुंबई और पंजाब के बीच वानखेड़ स्टेडियम मुंबई में खेला जाएगा जो कि मुंबई इंडियस का ये होम ग्राउंड है लेकिन दोस्तों इस मुकाबले के सुरू होने से पहले ही इन जाएगा आपको बता दे कि जहां एक तरफ मुबई की टीम ने अपने पिछले मुकाबले में सेंडराजर सहिद्राबाद जैसी मजबूर्ट टीम के सामने जीत कर आ रही है तो वही दोस्तों पंजाब भी अपना पिछला मुकाबला रोयल चरस बैंकलो जैसी मजबूर्ट सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इस मैच की पीछ रिपोर्ट के बारे में क्योंकि आपको पता ही होगा कि किसी भी मैच को जितने के लिए पीछ रिपोर्ट कितना ज्यादा इंपॉर्टन होता है यहाँ मैच वानखेले स्टेडियम मुंबई में खिला जाएगा जोकि मुंबई इंडियन्स का होम गिरा हुए है बात करें एवरेज स्कूर की तो जो है यहाँ पे 170 से लिकर 190 तक के आसपास का आपको एवरेज स्कूर देखने को मिल सकता है परस इनिंग का हाईयर स्कूर इस स्टेडियम में 240 रंग का रहा है वानखेले स्टेडियम की पीच लाल मीटी से बनी हुई है इसलिए यहाँ लक्स का पीछा करने वाली टीम का जितने का प्रतिसर लक्स बनाने वाली टीम से ज़्यादा है इस स्टेडियम में बड़ स्वाट लगाना आसान माना जाता है क्य उन सकती है दोस्तों अब बात करें दोनों टीम के प्लेइंग 11 की तो सबसे पहले बात करते हैं मुवें इंडियन के प्लेइंग 11 की तो इस इमेरोवित सर्मा, इसानकीशन, सुर्य कुमार यादाव, तीला कुवर्मा, तीम डैविड, नेहल वाडेरा, कैमरान ग्रीन, इक शौकीन, पियूस चावला, ड्यूएन जैंसेन, जैसे खुंखार, बल्लेबाज और ग्यंदबत खेलते हुए नजर आ सकते हैं वही पंजाब की और से अथरवत तैड़, प्रभशीमरन, मैथ्यूस सौट, अरप्रित सिंग, रांजा, सैंपूरेन, जीतिंद्र सर्मा, शहरुखान, रबाडा, राहुचहर और अरस्दिप जैसे खेलाडी खेलते हुए नजर आ सकते हैं